लंबे इंतजार के बाद बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 यानी कि Bihar STET 2019 का रिजल्ट बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी बिहार बोर्ड ने शुक्रवार को जारी कर दिया। नतीजों की घोषणा बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने की। stet 2019 का रिजल्ट आते ही हजारों सफल जो है अभ्यर्थी के चेहरे खिल उठे। पंद्रह में से बारह विषयों का रिजल्ट जारी हुआ है। सैंतीस हजार में से कुल चौबीस हजार पाँच सौ निन्यानवे परीक्षार्थी पास हुई यानी उत्तीर्ण हुई। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो है बीएसबी जो है बीएसईबी ने stet 2019 के 15 में जो है 12 पेपर का रिजल्ट जारी किया। stet परीक्षा में चौबीस हजार पाँच सौ निन्यानवे अभ्यर्थी सफल हुए। बिहार के शिक्षा मंत्री ने stet 2019 की परीक्षा में उत्तीर्ण हुए सभी अभ्यर्थियों को हार्दिक बधाई दी। कहा कि मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप सभी शिक्षा क्षेत्र में अपना जो है अतुलनीय योगदान देकर छात्रों के उज्जवल भविष्य एवं बिहार निर्माण में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करेंगी। आपको मेरी शुभकामनाएं। बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने stet 2019 का रिजल्ट जारी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार के प्रयास ने काफ़ी किया कि रिजल्ट जो है जल्दी निकली। उन्होंने कोर्ट को धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा ये रिजल्ट छठे चरण में जो है नियुक्तियों का द्वार खोलेंगी। सैंतीस हजार से ज़्यादा शिक्षकों की बहाली होनी है। कहा कि हमने कोर्ट में जो है कहा कि स्कूलों में पद खाली है, योग्य नौजवान बेरोजगार हैं, इसीलिए शिक्षकों की नियुक्ति मामले की सुनवाई जल्दी हो। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का आधिकारिक वेबसाइट यानी कि Bihar board online dot com अभी नहीं खुल रहा है। चार बजे रिजल्ट जारी करने की घोषणा हुई थी। जल्द ही वेबसाइट ओपन होगा और अगली सूचना अपडेट होगी। आइए अब बात कर लेते हैं कि आखिर आप जो है stet का जो रिजल्ट है वो आप कैसे चेक करेंगे। तो देखिए, अपने मोबाइल या कंप्यूटर में आधिकारिक वेबसाइट ओपन करें। आधिकारिक वेबसाइट जैसे कि Bihar board online dot com, तो ये हो गया आपका आधिकारिक वेबसाइट। इस लिंक को, जो इस यूआरएल को यानी कि Bihar board online dot com को कहीं भी आप किसी भी ब्राउजर में सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपके सामने एक जो है पेज ओपन हो जाएगा और वहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए जो है अपना आवेदन संख्या यानी कि आपको एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डालकर सबमिट बटन पे क्लिक करना होगा और थोड़ी देर में आपका रिजल्ट स्क्रीन पर दिखने लगेगा। अपना रिजल्ट जो है स्कोर कार्ड देखें और भविष्य के लिए प्रिंट आउट निकाल कर सुरक्षित रख लें। इसी के साथ आज सुबह जैसे ही ये घोषणा हुई कि Bihar STET 2019 का रिजल्ट आज जारी होगा तो लोग चर्चा करने लगे। देखते ही देखते सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म Bihar STET result की घोषणा से भर गया। लोग जल्द से जल्द शिक्षकों की नियुक्ति की मांग कर रहे हैं।
आज अब से थोड़ी देर बाद समय चार बजे बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी STET 2019 का रिजल्ट जारी करेंगे। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बताया जा रहा है कि आज ही शिक्षा मंत्री शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर कुछ बड़ा ऐलान कर सकते हैं। Bihar STET रिजल्ट 2019 जारी होने के बाद बिहार जो है सरकार के हाई स्कूल और जो है प्लसूट में करीब सैंतीस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति हो गई। बता दें कि 9 से 21 सितंबर 2020 तक परीक्षा ऑनलाइन आयोजित की गई थी और आंसर की जो है 18 अक्टूबर 2020 को जारी की गई थी। इसके अलावा उम्मीदवार इससे संबंधित अधिक जानकारी जो है बिहार बोर्ड की आधिकारिक website Bihar board online dot com पर जाकर चेक कर सकते हैं। थोड़ी देर बाद शाम चार बजे रिजल्ट प्रकाशित होगा। तो देखिए यहाँ पर जो है आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। तो कैसे चेक करेंगे इसके बारे में हम थोड़ा सा विस्तार से जानेंगे इस वक्त। तो चलिए जानते हैं कैसे चेक करना है आपको। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र में जाना है और वहां पर आपको लिख करके सर्च करना है बी I H A, हाँ तो आपको लिखना है क्या, Bihar board online dot com. ठीक है, चलिए हम लिख देंगे Bihar board online dot com. Simply से आपको यही लिख करके सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके सामने जो है ये, ये जो वेबसाइट है कुछ इस तरह से अभी काम नहीं कर रहा है, लेकिन कुछ देर बाद ये काम करने लगेगा और आप, आप जो है अपना रिजल्ट सिर्फ एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल करके अपना रिजल्ट आप चेक कर पाएंगे। तो बिल्कुल जब ये लिंक काम करेगा तो हम आपको एक और वीडियो प्रोवाइड करेंगे। फिलहाल ये लिंक काम नहीं कर रहा है, यहाँ पर जो है सर्विस अनअवेलेबल बता रहा है। तो बिल्कुल इस वीडियो में इतना ही, हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ और हम आप लोगों को बताएंगे कि आखिर आप लोगों को रिजल्ट कैसे चेक करना है। धन्यवाद।